हेलो एवरीवन, इस Video में कवर करेंगे Bihar और UP SI के मॉक टेस्ट का सेट नंबर 13। I hope कि इससे पहले के बाकी के सेट्स को आपने ज़रूर देखा होगा, नहीं देखा तो प्लेलिस्ट जाकर के चेक कीजिए, वहाँ पे सारे वीडियो को ज़रूर देखिए। इस Video में हम लोग 50 एमसीक्यू कवर करते हैं जो कि बिल्कुल एग्जाम्स ओरिएंटेड सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो इस Video को एंड तक देखिए और बताइए कि कितना स्कोर आप कर पाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहेगा। तो देखिए, पॉलिटी में आपको पढ़ना है 1946 का जो अंतरिम सरकार का गठन किया गया था, इससे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर लेना है। साथ ही साथ रिवीजन्स के तौर पे फिजिक्स का परावर्तन और अपवर्तन चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। उसी तरह से टॉपिक वाइज सीरीज़ में ब्रिटिश कालीन जो आयोग थे, जिसको हम समितियाँ भी कह सकते हैं, इनको आप एक बार अच्छे से पढ़ेंगे। करंट अफेयर्स में युद्धाभ्यास दे रहा हूँ, 2020 और 21 के जो भी इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास है इनको आप एक बार रिवाइज कर लेंगे। ठीक है, तो यही रहने वाला कल का होमवर्क। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में अमृतसर की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमृतसर की संधि हुआ था, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे 1809 में। और इससे जुड़ी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें याद रखना है वो देखिए क्या क्या। अमृतसर की संधि 25 अप्रैल 1809 में हुआ था। किनके बीच? तो चार्ल्स मेटकॉफ और रणजीत सिंह के मध्य हुआ था। और इस संधि की प्रमुख शर्तें क्या थी? तो इन तीन शर्तों को याद रखिएगा। देखिए, सतलज नदी दोनों राज्यों की सीमा मान ली गई। लुधियाना में एक अंग्रेजी सेना रखी गई जिसमें रणजीत सिंह, जिससे कि रणजीत सिंह इस तरफ आक्रमण ना कर सकें, और साथ ही साथ सतलज के पूरब के राज्य अंग्रेजों के पास चले गए थे। ये तीनों पॉइंट्स आपको याद रखना है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपसे पूछ ले कि 1809 का जो अमृतसर की संधि हुई वो उस समय किसके समय में हुआ था, यानी कि गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड मिंटो प्रथम, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ कि जब ये संधि हुआ था तो किस सिख सैनिक ने एक बात कही थी, वो और वो बात कही गई थी किसके द्वारा, तो एक सिख सैनिक के द्वारा बात कही गई थी कि 1809 की अमृतसर की संधि पर एक सिख सैनिक ने कहा था कि आज रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई है। बस इतना ही आपको याद रखना है कि एक सिख सैनिक ने कहा था कि आज रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई है, अमृतसर के संधि पर कहा था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन देखिए, दक्षिण भारत पर एकमात्र जनपद जो कि अस्मक की राजधानी कहाँ थी। दक्षिण भारत की जो महाजनपद थी, जैसे आपको पता है कि 16 महाजनपद हैं, तो 16 महाजनपदों में एकमात्र ऐसा जनपद था जो कि दक्षिण भारत में स्थित था, अस्मक। और अस्मक की राजधानी हुआ करता था पोटली, कह सकते हैं, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, पोटली। और ये किस नदी के किनारे? तो गोदावरी नदी के किनारे अवस्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेराल्ड अंगियार जिसने बम्बई शहर की स्थापना की कहाँ का प्रेसिडेंट था? तो जिसने बम्बई शहर की स्थापना की थी गेराल्ड अंगियार ने, ये सूरत का प्रेसिडेंट था। Option B will be correct answer. Next one कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि के तहत समाप्त किया गया? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हुआ था? तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो सूरत के संधि के साथ स्टार्ट हुआ था 1775 में और सलबाई के संधि के तहत इसको समाप्त किया गया। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। ठीक है, option B will be correct answer. Next one देखिए, शिवाजी के शासन काल में अष्टप्रधान में आमत्य किस विभाग की देखरेख करते थे? आमत्य, ध्यान दीजिएगा, आमत्य।
अमात्य जो होते थे वो कह सकते हैं कि आय व्यय का लेखा जोखा, यहाँ पे ऑप्शन डी को टिक करेंगे। जबकि सुमंत जो होते थे वो विदेश मंत्री के संबंध में थे सुमंत, ठीक है, विदेश मंत्रालय की देखरेख सुमंत करते थे। मदरलैंड नामक अखबार किसने प्रारंभ किया था? मदरलैंड, तो मदरलैंड हम कह सकते हैं मजरुल हक, यहाँ पे D will be correct answer. विधवा विवाह के संबंध में पुस्तक सत्य प्रकाश के लेखक कौन थे? सत्य प्रकाश के लेखक कौन थे? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा? सत्य प्रकाश के लेखक, यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी करसोन दास मलजी, ठीक है, करसोन दास मलजी, यहाँ पे ऑप्शन सी को टिक करेंगे। करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य, तो करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य पड़ता है मध्य प्रदेश में। और हमने एक और देखा था इससे पहले वाले वीडियो में कुनो वाल कुनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, ये भी मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट वन, समान वायु गति को जोड़ने वाले रेखा बिंदु का नाम क्या होता है? समान वायु गति को जोड़ने वाले रेखा बिंदु का नाम क्या होता है? तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा आइसोटैक, ठीक है, isotach, option D will be correct answer. Next one, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी? भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी और ये one of the most important questions बन जाता है। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, भारत परिषद, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के द्वारा गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई थी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो पता है आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि रोजाना इसी तरह के एक मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पे दो पॉइंट्स है, दोनों पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे सही है। तो पहला पॉइंट्स कह रहा है कि रेडियो धार्मिकता की खोज हेनरी बेकुलर ने सत्तर, अ, अठारह सौ छिहत्तर में किया था। ये पॉइंट्स गलत है क्योंकि 1886 में किया गया था। हम लोगों ने जस्ट लूसेंट ऑब्जेक्टिव जो हमारा चल रहा है उसमें हम लोगों ने बात किया हुआ था इसके बारे में। रेडियो सक्रिय पदार्थ केवल गामा किरणों का ही उत्सर्जन करता है, ये पॉइंट भी गलत है। मैं आपको बता दूं कि रेडियो जो रेडियो सक्रिय पदार्थ होते हैं ये तीनों प्रकार के किरणों का उत्सर्जन करते हैं, अल्फा, बीटा और गामा, तीनों प्रकार के किरणों का। यहाँ पे दोनों के दोनों कथन बिल्कुल गलत है, तो कोई भी सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। D will be correct answer. Next one, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ बौद्ध संगीति है, दूसरी तरफ शासनकाल दिया गया। तो प्रथम बौद्ध संगीति जो हुआ था वो अजातशत्रु के शासनकाल में, द्वितीय बौद्ध संगीति जो हुआ था वो कह सकते हैं कालाशोक के समय में हुआ था, ना कि अशोक। अशोक के समय में तीसरी बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में किया गया था। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्नलिखित में से कौन असत्य है?
तो बताइए यहाँ पे कौन सा असत्य है? मादा एनाफिलीज मच्छर जो कि शीत ज्वर के परजीवी को संप्रेषित करते हैं। देखिए शीत ज्वर हम कह सकते हैं जो बुखार होता है उसी को कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे बात करें सेकेंड पॉइंट, तो कह सकते हैं कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक कवक के कारण होता है। ये पॉइंट गलत है क्योंकि जो मलेरिया होता है वो प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के द्वारा होता है, ना कि कवक के द्वारा। इस वजह से हम यहाँ पे ऑप्शन बी को टिक करेंगे जो कि गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बोंगाई गांव रिफाइनरी जो कि किस राज्य में स्थित है? बोंगाई गांव रिफाइनरी जो किस राज्य में स्थित है? तो ये असम में पड़ता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। सरोविज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? बताइए, सरोविज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? सरोविज्ञान जिसको हम लोग लिम्नोलॉजी एक भी कहते हैं, तो लिम्नोलॉजी में क्या होता है? झील तथा तालाबों का अध्ययन सरोविज्ञान वही है। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट वन, गोल्डन हैंडशेक का संदर्भ निम्नलिखित में से किससे है? गोल्डन हैंडशेक, तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि गोल्डन हैंडशेक का संबंध स्वेच्छा सेवानिवृत्ति योजना से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य, C will be correct answer, Goa. ठीक है, गोवा बिल्कुल करेक्ट होगा। सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों का सही क्रम क्या है? सहायक संधि को स्वीकार करने वाले राज्यों का सही क्रम क्या है? सहायक संधि को स्टार्ट किया गया था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा सत्रह सौ अंठानवे में, और सबसे पहले जो सहायक संधि किया था वो हैदराबाद के कह सकते हैं हैदराबाद के निज़ाम ने। यहाँ पे सबसे पहले तो दो आएगा, ठीक है, दो। और अगर उसके बाद अगर हम बात करें तो उसके बाद हम कह सकते हैं कि हमारा मैसूर आएगा तीन, उसके बाद हम कह सकते हैं हमारा अवध, और लास्ट में हम यहाँ पे मराठा को देखेंगे तो तेईस चौदह। और इसके बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से डिटेल में हम यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि हैदराबाद ने कब सहायक संधि को स्वीकार किया था, सितंबर सत्रह सौ अंठानवे, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे, और तंजौर कह सकते हैं सत्रह सौ निन्यानवे में। उसी तरह से अवध जो है वो अट्ठारह सौ एक, पेशवा जो कह सकते हैं दिसंबर अट्ठारह सौ दो। और पेशवा जो आपको पता है कि जो बेसिन की संधि हुई थी उसके तहत ये इन्होंने स्वीकार कर लिया था, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, right answer will be option C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जनजातीय समूह मणिपुर में पाया जाता है? कौन सा जनजातीय समूह मणिपुर में पाया जाता है? तो कुकी जनजाति का संबंध मणिपुर से। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो बताइए फ्रेंड्स निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? अंसी राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये कर्नाटक बिल्कुल करेक्ट है। और बालफक्रम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये एक पॉइंट गलत है क्योंकि ये मेघालय में स्थित है। और काले हिरण के लिए वेलवदार जो राष्ट्रीय उद्यान है वो आपका गुजरात में पड़ता है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ सही क्या है हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होगा, केवल और केवल एक सही है। नेक्स्ट वन देखिए, लुसाई पर्वत किस भारतीय राज्य में स्थित है? लुसाई पर्वत किस भारतीय राज्य में स्थित है?
लुसाई पर्वत मिजोरम को टिक करेंगे, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों के संगम का केंद्र है? तो मैंने आपको इसके बारे में बताया था, एक छोटा सा वीडियो में बताया था शॉर्ट्स बना करके, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने उस वीडियो को देखा होगा और काफ़ी अच्छे तरीके से सीखा भी होगा। तो देखिए अलकनंदा और मंदाकिनी को कह सकते हैं अमरूद, ठीक है, अमरूद इस तरह से याद रख सकते हैं। अमरूद में क्या होगा कि अलकनंदा और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में मिलती हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र कोयला भंडार में सबसे अधिक है? बताइए कि कौन सा क्षेत्र जो कोयला भंडारण में सबसे अधिक है? दामोदर घाटी, बी को टिक करेंगे, दामोदर घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि तुंगभद्रा नदी घाटी परियोजना किन दो राज्यों की एक संयुक्त परियोजना है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन देखिए, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? उत्तराखंड में इसे हम लोग पयार या फिर बुग्याल कहते हैं, डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पाद शुल्क वस्तुओं के किस स्तर पर लगाया जाता है? उत्पाद शुल्क वस्तुओं के किस स्तर पर लगाया जाता है? तो उत्पाद कह सकते हैं उत्पादन पर लगता है, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा, केवल और केवल एक। नेक्स्ट वन देखिए, कार्बन लेवी क्या है? कार्बन लेवी क्या है? तो कार्बन लेवी का संबंध कह सकते हैं कि कार्बन ईंधन पर लगने वाले कर को कहते हैं carbon levy. Next one, Bharat के दो सबसे अधिक समृद्ध पारिस्थितिकी कटिबंध यानी इकोजोन कौन सा है? सबसे समृद्ध पारिस्थितिकी कटिबंध इकोजोन के रूप में हिमालय पर्वत के साथ साथ जो कि पश्चिमी घाट को जाना जाता है, पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट वन देखिए कि इंसुलिन हार्मोन के विषय में निम्न कथनों में से कौन सा एक सही है? बताइए, इंसुलिन हार्मोन के संबंध में बात करना है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं इंसुलिन एक प्रकार का प्रोटीन हार्मोन है जो कि मानव शरीर में उत्पादित होता है। आपको पता है कि इंसुलिन हमारे शरीर में अग्नाशय में ही, अग्नाशय के बीटा कोशिका जो है उसी से ये रिलीज होता है, तो डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन, चिकनगुनिया वायरस का पता लगाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? चिकनगुनिया वायरस का पता लगाने के लिए तो इसका हम लोग पढ़ते हैं बायोसेंसर परीक्षण का प्रयोग करते हैं, सी करेक्ट होगा। विकिरण के क्वांटम सिद्धांत का आविष्कारक कौन है? विकिरण के क्वांटम सिद्धांत के आविष्कारक कौन है? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। विकिरण के क्वांटम सिद्धांत के आविष्कारक मैक्स प्लांक को जाना जाता है, बी को टिक करेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन की क्षार लाल लिटमस पेपर को किस रंग में बदल देगा?
जो क्षार होते हैं वो लाल लिटमस पेपर को कह सकते हैं कि वो नीला में कन्वर्ट करता है, नीला में कन्वर्ट करेगा। एक छोटा सा पॉइंट से याद रखिएगा, अनिल याद रखेंगे, अनिल। देखिए अनिल से कैसे याद रख सकते हैं, जो अम्ल होता है और से अम्ल हो गया, अम्ल क्या करता है कि नीले लिटमस को लाल में कन्वर्ट करता है। अगर आपको एक चीज़ याद रहेगा तो आप आसानी से क्षार को भी याद रख सकते हैं। क्षार क्या करता है, क्षार जैसे इसका अपोजिट हो जाएगा कि लाल को नीले में कन्वर्ट करेगा, जबकि अम्ल क्या करता है कि नीले को लाल में कन्वर्ट करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन देखिए कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में चट्टानों को काटकर बनाई गई वास्तुकला पाई गई है या फिर पाया जाता है। तो गुजरात में स्थित धौलावीरा में ऑप्शन बी करेक्ट है। और यहाँ पे फ्रेंड्स कह सकते हैं जलाशयों के प्रमाण भी मिले थे, करीब 16 जलाशय यहाँ से पाए गए थे। नेक्स्ट वन देखिए, निम्नलिखित मगध राजवंशों का कालानुक्रम जो कि सजाना है। मगध पर किस राज्य ने सबसे पहले शासन किया उस तरह से। तो सबसे पहले आपको पता है कि हर्यक वंश ने शासन किया था, उसके बाद शिशुनाग वंश आया था और हर्यक वंश के बाद शिशुनाग वंश, यानी कि चार के बाद हम यहाँ पे कह सकते हैं दो, और उसके बाद जो कि नंद वंश ने और बाद में नंदों को पराजित करने के पश्चात मौर्य वंश की स्थापना की गई थी। तो बयालीस तेरह यहाँ पे क्या है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, बयालीस तेरह। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रशासन के क्षेत्र में चोल वंश का मुख्य योगदान किसमें निहित है? प्रशासन के क्षेत्र में चोल वंश का मुख्य योगदान किसमें निहित है? तो एक संगठित स्थानीय स्वशासन, डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट पॉइंट, निम्न में से कौन सा हर्षवर्धन द्वारा रचित नहीं था? हर्षवर्धन द्वारा रचित नहीं था। तो ध्यान दीजिएगा, हर्षवर्धन ने तीन रचनाएं की थी, जैसे कि नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली। ठीक है, नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली। जबकि हर्षचरित्र इसके जो दरबारी कवि थे बाणभट्ट, उन्होंने रचना की थी। तो यहाँ पे कह सकते हैं केवल और केवल ऑप्शन सी करेक्ट होगा, केवल एक। नेक्स्ट वन, यहाँ पे देखिए कभी कभी घड़ी लिखता है, कभी घड़ी लिखता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, गड़ी और एक गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? एक प्रकार का कर हुआ करता था, तो ये कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? Alauddin Khilji, B will be correct answer. 1904 में लॉर्ड कर्जन द्वारा भेजे गए यंग हस्बैंड मिशन का उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या था? यंग हस्बैंड मिशन का उद्देश्य क्या था? तो तिब्बत के साथ मैत्रीपूर्ण स्थापित करने के उद्देश्य से इसको भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि किसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग माना जाता है? बताइए किसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग माना जाता है? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि तेलुगु साहित्य के क्लासिक युग के रूप में कृष्णदेवराय को माना जाता है और कृष्णदेवराय ने एक तेलुगु में रचना भी की थी अमुक्त मल्याद, ये भी ध्यान रखिएगा। और कृष्णदेवराय को आंध्र भोज, आंध्र भोज, आंध्र पितामह की ये सभी उपाधियां भी दी गई थी। इतिहास में चर्चित अफीम युद्ध अंग्रेजों और किनके बीच लड़ा गया था? अफीम युद्ध जो था अंग्रेजों और चीन के बीच लड़ा गया था, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन, लॉर्ड कर्जन के वायसराय होने के दौरान निम्न में से कौन सी घटना नहीं घटी थी?
तो बताइए फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सी घटना नहीं घटी थी? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो गठन हुआ था इनके समय में नहीं हुआ था, क्योंकि अठारह सौ पिचासी में इसका गठन लॉर्ड डफरिन के समय में हुआ था। तो ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हम सी को टिक कर सकते हैं यहाँ पे। बाकी चीज़ों में कोई दिक्कत नहीं है, इसको याद रख सकते हैं। गुरु नानक के उत्तराधिकारी कौन थे? सिखों के संस्थापक के रूप में जाना जाते हैं गुरु नानक जी, और इनके उत्तराधिकारी कौन बने थे? तो गुरु अंगद, ठीक है, गुरु अंगद जो कि दूसरे गुरु थे, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है? भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि भारतीय शिक्षा के मैग्ना कार्टा के रूप में वुड्स डिस्पैच यानी अठारह सौ चौवन का जो वुड्स डिस्पैच था इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा के रूप में माना जाता है। बेरोजगारी की समस्या की समीक्षा हेतु स्प्रू समिति का गठन किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में हुआ था? स्प्रू समिति का जो गठन किया गया था वो हम कह सकते हैं लॉर्ड विलिंगटन के समय में किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन, खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जिह्वा के किस भाग में होती हैं? अगर हम बात करें जिह्वा के बारे में तो इसके बारे में आपको कई बार बता चुका हूँ कि आगे का जो भाग होता है वो मीठे के लिए, जो पश्चिम भाग होता है वो कह सकते हैं वो तीखे के लिए, और साइड का जो आप यहाँ पे देख रहे हैं वो खट्टा और यहाँ पे कह सकते हैं खट्टे के लिए, और जबकि ये भाग जो होता है वो नमकीन के लिए होता है। तो यहाँ पे हम करेक्ट आंसर क्या होगा, जो कि खट्टे स्वाद के लिए कह सकते हैं यहाँ पे पार्श्व भाग, ठीक है, पार्श्व, यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा पार्श्व। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, लसिका खालिस्तान ने पचा हुआ तथा अवशोषित वसा का वहन करती है। लो लसिका होता है किसमें पचा, किससे पचा हुआ तथा अवशोषित वसा का वहन करती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्षुद्रांत, और क्षुद्रांत हम किसे कहते हैं? छोटी आंत को कहते हैं। नेक्स्ट वन, ग्रंथि जिसमें वृद्धि हार्मोन बनता है, उस ग्रंथि का नाम क्या है जिसमें वृद्धि हार्मोन बनता है? तो वृद्धि हार्मोन जिसमें बनता है वो कह सकते हैं पीयूष ग्रंथि होती है। पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है और जिसको हम लोग मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट वन, कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविकी की संख्या को क्या कहते हैं? कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी, ठीक है, साइटोलॉजी ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन जो कि सफ़ेद पोष अपराधों से संबंधित है? बताइए सफ़ेद पोष अपराधों से संबंधित यहाँ पे कौन सा होगा? तो कह सकते हैं गबन करना, रिश्वत लेना और जमाखोरी करना, ये सभी के सभी सफ़ेद पोष अपराधों में शामिल है। और यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं सफ़ेद पोष अपराधों में निम्न चीज़ें शामिल की गई है। देखिए इस वीडियो का आखिरी प्रश्न क्या है कि भारतीय दंड संहिता के किन धाराओं में आत्मरक्षा के अधिकार संबंधी विधि का प्रावधान किया गया? आत्मरक्षा के अधिकार संबंधी प्रावधान जो किसमें किया गया?
तो धारा छियानवे से लेकर के 106 तक इसमें बात की गई है आत्मरक्षा के अधिकार से संबंध में। यहाँ पे ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे 50 एमसीक्यू हम लोगों ने कंप्लीट किया। आई होप कि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्यूज का, कमेंट्स करके बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए। ईसीजी किस रोग का पता लगाने में प्रयुक्त होता है, साथ ही साथ ईसीजी का फुल फॉर्म भी डेफिनेटली बताइएगा। तो हम मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.